ओम स्यांति हम सभी देवी देवताकुल की महानात्माएं हैं याद करें हम अपने उन महान संस्कारों को जो जनम जनम हमारे साथ रहे हैं चाहे वो पवितरता के संस्कार थे चाहे सुखदाई संस्कार थे चाहे परोबकारी संस्कार थे कल्यान कारी संसकार थे हम मान रहे हैं हमारी संसकार भी बड़े रोयल रहे हैं अप उन हैं हम उन्ही संसकारों को अपने जीवन में अपना रहे हैं हम सभी को चेक कर लेना है हमारी संसकार हमारी महनताओं के अनुरूप हैं या नहीं है हम भगवान की बच्चे हैं हम देवकुल की महन अत्माएं हैं हम पूरवज्ज हैं हमें बाबा ने विस्व कल्यान का महनकारिय भी सौपा है हम जन जन को प्रभु से मिलाने का काम करते हैं हमें इस सब को मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्दान भी दिलाना है तो क्या हमारी संसकार ऐसे रोयल हैं जो महान हैं क्या वो फीलिंग में आना रूसना रूटना परेशान रहना दुख देना और लेना क्या इन संसकारों के वसीभूत हो सकते हैं जिने विश्व में श्यांती का सामराजि स्थापित खड़ना है क्या वे क्रोध के तेरे मेरे के टकराव के लड़ाई जगडे के संसकारों में लिप्त रह सकते हैं देख लें जिने प्रकर्ति को भी पावन करना है क्या उनमें एपवितरता के संसकार लस्ट के संसकार देकी और आकरसित होने के संसकार बार बार आकरसित कर सकते हैं हम इन संसकारों से उपर उठ जाएं, और अपने संसकारों को बहुत डिवाइन और बहुत रोयल बनाएं, हमारी संसकार तो सुख देने के हैं, हमारी संसकार तो सब की पीडा हरने के हैं, हमारी संसकार तो बिगडी को बनाने के हैं, संसकारों को सिंपुल भासा में आदत कह लें, हमारी आदते तो वर्दानी बोलने की है, हमारे संसकार कटू अचन उचारण करने की हैं ही नहीं, हम तो संकर महदेव की तरहें दूसरों का विश पिने वाले हैं, उन्हें अम्रत देने वाले हैं, हमें कभी भी विश उगलना न नहीं है तो अपने संसकारों को आज विशेश रूप से चेक करेंगे मेरे पास कोई गलत संसकार तो नहीं है जो मुझे संपूर्टा की रहा पर चलने से रोकता है जो महानलक्स को पाने में बाधा उत्पन करता है जो संगठन में रहने में मुझे कटनाई पैदा करता है दू कोई ऐसा चोटा मोटा संस्कार जो हमें negativity की ओर ले चलता है जो हमारी महनताओं को भी लीन कर देता है जब दूसरे देखते हैं कि इनमें तो ये संस्कार है ये तो फट से रूस जाते हैं ये तो असंतुस्ठ हो जाते हैं इन्हें सम्मान न दिया गया तो ये बिल्कुल विचलित परिशान हो जाएंगे, तुफान मचाने लगेंगे, तो ये संसकार देख लें क्या महनात्माओं के, भगवान के बच्चों के हो सकते हैं, अपनी मानताओं को पहचाने, कितने महान हैं हम, किसके हैं हम जैसे हमारे बाप के संसकार ब्रह्मा बाबा के संसकार वैसे हमारे संसकार भी हो होंगे ही वो सब हमारे अंदर समय हुए हैं जैसे बाबा उदार चित सबको सुख देने वाले सबका कल्यान करने वाले सबको उमंग उत्साह दिलाने वाले सब को प्रेरित करने वाले थे वैसे ही हम भी बन जाएं तो आज सारा दिन आपने देव स्वरूप को याद करेंगे इस नसे में रहेंगे बाबा मुझे क्या देने आया है एक वीजन बनाएंगे जैसे बाबा बाप दादा मेरे सामने खड़े हैं और एक स्वर्क का मोडल हाथ पर रखा हुआ है ताज और तिलक लिए हुए हैं और मुझे प्रदान कर रहे हैं कह रहे हैं बच्चे यही सब तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ ये तो तुम्हारा जनम सिद अधिकार है तो अपने देव सुरूप के नसे में रहेंगे अपनी भविस प्राप्तियों के नसे में सारा दिन रहेंगे और अपने देव संसकारों से वर्तमान संसकारों की तुलना करते हुए अपने संसकारों को बहुत दिव्य बहुत रोयल बनाएंगे ताकि हमें देख कर सभी को बाप दादा का शाक्षातकार हो ओम स्यंति